आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI रविवार को 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ साझा करेंगे अपने विचार। भोपाल के हमीदिया अस्पताल में खोला जाएगा आईवीएफ सेंटर, गरीब निसंतान दंपतियों को होगा फायदा। मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान के शुरुआती छह दिन में पैंतालीस हजार से अधिक पात्र लोगों को मिला लाभ। और प्रदेश के कई जिलों में झमाझम बारिश, कल तक चलेगा बारिश का ये दौर। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI रविवार को 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। मासिक रेडियो कार्यक्रम की ये तिरानवीं कड़ी होगी। ये कार्यक्रम आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर प्रसारित होगा। आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और news on AIR mobile app पर भी ये कार्यक्रम उपलब्ध रहेगा। आकाशवाणी समाचार, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय तथा सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी कार्यक्रम सीधा प्रसारित होगा। भोपाल के हमीदिया अस्पताल में आईवीएफ सेंटर खोला जाएगा। प्रदेश की सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था में पहली बार ऐसा कदम उठाया जा रहा है। गौरतलब है कि आईवीएफ सेंटर में लाखों रुपए का खर्च आता है और इससे गरीब निसंतान दंपतियों को लाभ मिलेगा। चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने हमीदिया अस्पताल के नवीन भवन का निरीक्षण करने के दौरान ये घोषणा की।
मध्य प्रदेश के हमारे सरकारी इंफ्रास्ट्रक्चर में पहली बार हम शुरू कर रहे हैं। अब हम हमारे यहाँ के इस विंग में आईवीएफ भी, जो निसंतान ताकि समस्या से जो बहनें जूझ रही हैं उनके इलाज के लिए अब हम आई आईवीएफ लैब भी हमीदिया अस्पताल में शुरू करेंगे। ये सरकारी स्तर पर पहला सेटअप होगा।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज सागर जिले की समीक्षा करते हुए कहा है कि सागर के संपूर्ण विकास के लिए विस्तृत कार्ययोजना तैयार कर प्रस्तुत करें, जिससे सागर गुणवत्तापूर्ण विकास किया जा सके। उन्होंने प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री स्ट्रीट वेंडर योजना की समीक्षा में दस हजार की राशि में प्रदेश में दूसरे स्थान और बीस हजार की ऋण राशि प्रदान करने पर देश में पांचवें स्थान रहने पर सागर जिले की सराहना की है। अमृत सरोवर की समीक्षा में बताया है कि सागर जिले में 110 अमृत सरोवरों का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें 32 अमृत सरोवर पूर्ण किए गए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि माफियाओं से मुक्त कराई गई एक सौ इकसठ करोड़ रुपए लागत की 600 एकड़ से अधिक भूमि पर स्वराज कॉलोनी बनाएं, जिसमें गरीब जिलेवासियों को मकान उपलब्ध हो सके।
महिला और बाल विकास मंत्रालय ने कहा है कि किफायती दर पर फल, सब्जियाँ, औषधीय पौधों और जड़ी बूटियों को लोगों तक पहुँचाने के लिए देश भर में पोषण वाटिकाएँ या पोषक उद्यान बनाए जा रहे हैं। अभी तक चार लाख सैंतीस हजार आंगनबाड़ी केन्द्रों ने पोषण वाटिकाएँ बनाई हैं। इसके अलावा छह राज्यों के चुनिंदा जिलों में अब तक एक लाख दस हजार औषधीय पौधे भी लगाए गए हैं। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने 2018 में पोषण अभियान शुरू किया था, जिसका उद्देश्य बच्चों, किशोरी, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं के पोषण संबंधी व्यवस्था में सुधार करना है। समाचारों में वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश में मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान शुरू किया गया है। अभियान के शुरुआती छह दिन में शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में आठ हजार आठ सौ अठारह शिविर लगाकर शासन की जन कल्याणकारी योजनाओं में पैंतालीस हजार से अधिक पात्र लोगों को लाभान्वित किया गया है। पैंतालीस दिन तक लगातार चलने वाले जन सेवा अभियान में शत प्रतिशत पात्र व्यक्तियों को केन्द्र और राज्य सरकार की योजनाओं में लाभान्वित किया जाएगा। शिविर में प्रमुख रूप से छत्तीस जनकल्याणकारी योजनाओं से जुड़े आवेदन आमजन द्वारा प्रस्तुत किए जा रहे हैं। अब तक सर्वाधिक चौबीस हजार आठ सौ सात आवेदन आयुष्मान भारत योजना से संबंधित मिले हैं और इन्हें हल किए जा चुके हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पशुपालकों से कहा है कि लंपी वायरस की चुनौती से निपटने के लिए प्रभावित जिलों में मुफ्त टीकाकरण किया जा रहा है। पशु चिकित्सक पशुओं के उपचार और रोग के संबंध में आवश्यक परामर्श के लिए उपलब्ध हैं। मुख्यमंत्री ने विश्वास जताया है कि पशुपालकों के सहयोग और सरकार के प्रयासों से जल्द ही पशुधन को लंपी वायरस के प्रकोप से मुक्त कराने में सफल होंगे। श्री चौहान ने सभी पशुपालकों से कहा है कि अपने पशुओं में लंपी स्किन डिसीज के लक्षण दिखाई देने पर निकटतम पशु औषधालय या पशु चिकित्सालय में तत्काल संपर्क करें और बीमार पशुओं का उपचार कराएँ। प्रदेश में एक बार फिर झमाझम बारिश का दौर जारी है। राजधानी भोपाल में सुबह से आसमान में काले बादल छाए हुए हैं और बारिश हो रही है। बारिश के चलते मौसम में ठंडक घुल गई है। प्रदेश के अन्य जिलों में भी बारिश से मौसम खुशनुमा हो गया है। बीते 24 घंटों के दौरान सबसे ज्यादा बारिश गुना में साढ़े चार इंच दर्ज हुई। इसके अलावा खजुराहो, सिवनी, सागर, धार, ग्वालियर और पचमढ़ी में एक एक इंच पानी गिरा। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में बने सिस्टम का असर कल तक रहेगा। इस सिस्टम के गुजर जाने के बाद मानसून की वापसी शुरू हो जाएगी। जबलपुर और आसपास के क्षेत्रों में पिछले दिनों से अच्छी खासी वर्षा हो रही है। इसकी वजह से बरगी डैम में पानी की आवक बढ़ गई है। इसके फलस्वरूप डैम के 21 में से 13 गेट खोल दिए गए हैं। बरगी बाँध के कार्यपालन यंत्री ए के सूरी के मुताबिक घाटों पर लोगों को सतर्क कर दिया गया है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट मैच आज नागपुर के विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेला जा रहा है। नागपुर तीन साल में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय मैच की मेजबानी कर रहा है। तीन मैचों की श्रृंखला के पहले मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को चार विकेट से हराकर एक शून्य की बढ़त बना ली है।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। निवाड़ी में पुलिस द्वारा नेशनल हाईवे उनतालीस पर हो रही सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने के लिए मास्टर प्लान तैयार किया जा रहा है। अशोकनगर जिले में शासकीय आयुर्वेद औषधालय शाडौरा द्वारा स्थानीय आंगनबाड़ी केन्द्र में पोषण माह के अंतर्गत पोषण जागरूकता, रोग निदान और चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया। आगरमालवा कृषि विज्ञान केन्द्र में कल से कृषक प्रशिक्षण प्रारंभ हुआ। सीहोर जिले में नर्मदा नदी के आंवली घाट पर अमावस्या पर श्रद्धालुओं के स्नान के लिए जिला प्रशासन ने व्यापक तैयारी की है। जबलपुर में आर्थिक अन्वेषण ब्यूरो की टीम ने जल संसाधन विभाग के एक ऑडिटर को पंद्रह हजार रूपये की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। नर्मदापुरम में सेवा पखवाड़ा के तहत कल अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति छात्रावासों में भ्रमण, निरीक्षण और विद्यार्थियों को विभिन्न शासकीय योजनाओं की जानकारी दी जाएगी। शहडोल जिले में स्पर्श अभियान में मिले छह सौ अठारह मानसिक दिव्यांगों को छह सौ रूपये प्रतिमाह की आर्थिक सहायता दी जा रही है। मुरैना में आज सुबह सवारी वाहन से भोपाल ले जाए जा रहे चार सौ किलो मावा को सरायछौला पुलिस ने जब्त कर लिया है। खंडवा जिले में नगरीय निकायों के लिए नगर परिषद छनेरा और नगर परिषद पुनासा में 27 सितंबर को मतदान संपन्न होगा। बैतूल में प्रदेश ऊर्जा साक्षरता अभियान के संबंध में आज गूगल मीट के माध्यम से वर्चुअल प्रशिक्षण आयोजित किया गया। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।